इस साल सावन महिने की सुरुवाद 22 जुलाई दीन सौंबार के साथ होने जा रहा है जो बेहद सुभ माना जा रहा है इसके साथ ही सावन के पहले दीन यानि सौंबार के दीन तीन सुभ योग का भी निर्मान हो रहा है माना जाता है कि इस सुवयोग में भागवान भोलेनात की विदी विधान के साथ अगर सिभग्त पूजा अराधना करते हैं तो सभी प्रकार के कष्ट समाप्त हो जाएंगे और मांगी गई सारी मनुकामनाय अवस्य पुर्ण होगी वहीं पहले सुमबार के दिन भागवान भोलेनात की किस तरह पूजा अराधना करनी चाहिए और क्या अरपन करना चाहिए जानते हैं देवगर के बैतनात मंदिर के परसिद तिर्ट प्रोहीत परमोट सिंगारी जी से तिर्ट प्रोहीत जी सावन के सुमबार के दिन अद्भूत संयोग बन रहे हैं तो जातक को किस वीदी से पूजा अराधना करनी चाहिए ताके उनके पर भगवान सीव की किरपा बनी रहे और सभी जो भूल वस पाप हुए हैं वो समाप्त हो जाए सीव की पूजा के लिए सबसे पर्थम जो है उनको जो है सो जल से असनान कराएं जल से असनान कराने के बाद बिलपत्र चढ़ाएं बिलपत्र में अगर आप राम नाम लिख के चढ़ाते हैं तो अमोग फल दाई हो जाता है चुकि राम जो है सो स्वन सीव के अपासक है और सीव जो है सो राम के अपासक है ऐसा है रामस्वर एक जोतिलिंग है रामस्वर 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 रामस्व चड़ाया जाता है तो बहुत प्रसन होते हैं और उसमें जल से पूजा कि जाती है और इस सारे वसुवेद चड़ाने के समय नमस्वाइका जब अधिक से अधिक करें मन ही मन माला माला चलती रहने चाहिए नमस्वाइका और वो चड़ते रहे चड़ाते रहें सामगरी को जो भी सामगरी है दूद है रंगाजल है विलपत्र है चंदन है अभीर है अक्षत है सब चड़ाने समय शीव नमसिवय का मन ही मन जाब करते रहें और चड़ाते रहें